हिमाचल सरकार में लोक निर्माण विभाग एवं यूवा खेल सेवाएं मंत्री विक्रम अदित्य सिंग कांग्रा जिला के दोरे पर हैं कांग्रा जिला की सीमा विधान सभाज जवाला मुखी से शुरू होते ही स्थानी विधाक संजेरतन वो कांग्रेस के कारेकरतों ने उनका भवे स्वागत किया विक्रम अदित्य के ज्वाला मुखी पहुचने पर कॉंग्रेस कारेकरतों ने उन्हें एनच पर स्पीड ब्रेकर से रहत दिलवाने के बारे में जैसे ही का तो खुद विक्रम अदित्य सिंग बोले मैं भी इसी रास्ते से आ रहा हूं और मुझे भी जटके लगे जल्द ही इस समस्या का समधान करने के निर्देश भी उन्होंने ततकाली अधिकारियों को दे दिये विक्रम अदित्य सिंग ने कहा कि कांगणा जिला का हिमाचल में कॉंग्रेस की सरकार बनाने में एहम योगदान रहा है और उनके पिता स्वरगी बीरबदर सिंग जब भी मुख्य मंत्री के रूप में कांगणा जिला में आये तो उन्होंने कांगणा के विकास को सर्वो परी रखा है प्रदेश के मुख्य मंत्री सुक्विंदर सिंग सुकु भी उसी तर्श पर जिला कांगडा को आगे ले जाने में कोई कसर नहीं रख रहे हैं और कांगडा दोरे पर इसलिए आया हूँ कि सडकों पुलों की पूरी फीडबैक अधिकारियों से ली जाएगी और बड़ी परियोजनाओं के बारे में भी अधिकारियों से मिलकर विकास के रास्ते आगे बढ़ाय जाएंगे जौलामखी के विधायक संजेर अतर ने भी इस मौके पर कहा कि उनकी विधान सबक शेतर में कई सडक एक शतिग्रस्थ हो गई हैं ऐसे में उन्हें जल से जल ठीक करवाया जाए ताकि यहां की जनता को रहत मिल सके इस पर मंत्री ने अधिकारियों को निर्देश दिये कि जल ठीक करने का कारी शुरू किया जाए विक्रमादित्य ने विपक्षी दलभाजपा पर प्रहार करते हुए कहा कि राम का नारा किसी का वाटर मॉक नहीं हम भी हिंदू है और इनसे ज्यादा और इसके लिए कोई हमें प्रमाण देने की आवशकता भी नहीं है करनाटे की जनता ने अतिहासिक जीत कॉंग्रेस को दी है धर्मशाला में बड़ी बैठक होने जा रही है जिसमें वे भाग लेने चा रहे हैं जिसमें समस्त वे भागी अदिकारियों को बलाए गया है कांगına माचिल प्रदेश का एक बहुत ही महतुपुरण जिला है और यहां की विकास की गती विकास को गती देना कि हमारी सरकार की प्रात्मिक्ता है कॉंगर्स पार्टी की सरकार बनी है और उसमें जिला कांगणा का एक बहुत बड़ा योगदान रहा है मेरे पिदा जी सोजिय वीर बद्र सिंग जी इसक शेत्र का लगातार दोरा मुख्यमंत्री काल में करते आएं हैं और जो हमारे वर्तमान मुख्यमंत्री जी है सुख्यू जी वो भी इस इलाके को आगे ले जाने में अपना पूरा योगदान दे रहे हैं एक कारिक्रम है जिसमें हम सब यहां पे शिर्कत करने के लिए आए हैं और उसके साथ साथ जो हमारा विभाग है उसकी भी हमने एक रिव्यू बैठक शाम को जो है वो ध्रमशाला में रखी है ताकि जितने भी विकास के कारिया यहां चल रहे हैं आपके ब्रिजिस का निर्मान है आपके मेटलिंग टारिंग हो रही है बिल्डिंग्स का निर्मान है उसका हम पूरा जायजा लेंगे बजट का उसमें प्रावधान के लिए जो है पूरा प्रयास करेंगे ताकि इस यह सब जो है वह वो राजनीति मंच से उपर उठकर होता है और अभी देख लिया बजरंग बली करनाइटिका में क्या किया बजरंग दल ज्यादा उचल रहा था बजरंग बली ने जो है यही संदेश के साथ आगे चल रहे हैं कि हिमाचिल प्रदेश एक देव भूमी है, यहां पे कन-कन में देवी देवताओं का आवास है, और ज्वाला जी की बात करें, यहां पे जो हमारी ज्वाला मा है, पूरे विश्व में प्रसिद है, तो यह हमारी धरवर है, यह हमारी सं वलकि उनसे जादा हिंदू है। अब करेंगे आज भी हमारे विधायक संजर रतन जीन है। यहां पर जितने हमारे अधिकारी है। चीफ इंजिन्यर है, हमारे AC है और हमारे जो ऊस्टानिया यहां के एक्सियन है, अभी नए एक्सियन यहां पर आएं है। उनको उनके साथ ग्रीश मीटिंग करी है, यहां के जो विकास कार्य चल रहे हैं, उनको गती देने के लिए मैंने भी अधिकारियों से निविदन बू किया है, पुरा सयोग जो है वानने विधाहिक्ता दें इलाके के विकास कार्यों को आगे ले जाने के लिए यहां पे पूर सरकार द्वारा जबीर बज्जा सिंग जी की सरकार थी कॉंग्रिस पार्टी की उस समय बहुत विकास के कारें